पुरिष्मिन द्रहारु नहीं अपाइब चाप्टर नम्बर कुर्पटर नम्बर को नहीं हमपढ़ने जालें इसका नाम है DC फंडमेंटल्स DC फंडमेंटल्स मुराद डिर्क्रेंट्ट कुरेंट्स हमने दो किसम के करेंट्स पढ़े हैं एक type होती है Alternating current, एक type होती है direct current Alternating current अपना direction divine, Magnitude इसने चूट को with respect to time change करता है जबके direct current अपने Direction machine with respect to time change नहीं करता है यह लिए льटने के इंदर बेसिक difference है example इसकी है कि ज़भर इन आके power वाबडा से आ रही होती है Made switch board के अंदर current आर होता है अब अल्टरेटिंग करन्ट होता है 50 Hz की उपर उसकी फ्रिकेंसी होती है और तू टू टी वोर्ट्स तू थर्टी वोर्ट्स उसकी वोर्ट के जो आपके पास आपकी लेड एशीड बैटरीज आपकी सेलफोन की बैटरीज लेखियमाइन बैटरीज और जितिम भी हम लोग अ अर अल्टरेटिंग करремट के अंदर एक चीज़ यादट ने कीए है कि डिरेक्ट कर heirंट हमेशा स्टोर किय जाता है जबकि अल्टरेटिंग कररंट के जाता है और alternating current हमेशा produce किया था जबके direct current प्रोड्यूस नहीं किया जा था तो हमेशा हम back end के उपर जो main power होती है हमारा वाबडा जो हमारे dance होते हो आपर alternating current ही produce करते हैं direct current की generation नहीं होती alternating current को फिर direct में convert करके through rectification हम अपनी batteries के अंदर store करते हैं और उस direct current को हम इस्तेमाल करते हैं तो ट्रेक्पेड का आगास करते हैं ओहम्जला को समझता जरूरी है last lecture के अंदर में मैंने आपको थोड़ा सा इसके बार भी ब्रीफ किया था ओहम्जला कहता है कि electric current is directly proportional to the voltage and inversely proportional to the resistance दो में में बाते करता है कि सबसे पहले कहता है कि electric current is directly proportional to the voltage कि आपका current और voltage resistance अगर constant होगी तो हमेशा directly proportional रहेगा constant resistance के उपर आप अगर electric voltage बढ़ाएंगे तो आपका automatically current बढ़ेगा electric voltage कम करेंगे तो आपका automatic current कम होगा यह दोनों directly proportional होगे if the resistance is constant और दूसरी बात यह कहता है ओमजला कि electric current is inversely proportional to the resistance अगर आपका current if आपका voltage constant है और आप current increase यह resistance increase करते हैं तो आपका current automatically decrease होगा और अगर आप resistance decrease करते हैं तो current increase होगा यह दोनों आपस में inversely proportional है तो ओमजला दो बातें बता रहे हैं क्या अगर आपके पास एक water tank हो और पानी आप current से उसको symbolize करोगे कि पानी as a current flow कर रहा है और जो tap है वह as a resistance का आप जितना आप tap को गुमाएंगे बढ़ाएंगे इसकी resistance बढ़ेगी आपका पानी कम होगा एक टाइम पे आप इतनी resistance बढ़ा सकते हैं कि आप बिल्कुल पानी को रोग नहीं जितना आप उसको कम करेंगे resistance को उतना ही पानी उसके इंदर से flow करेगा और ऐसी मिसाल voltage किया as a tank जितना आप tank को बढ़ा करेंगे उतना ही pressure of water बढ़ेगा जितना आप tank को उठाएंगे उसका potential बढ़ाएंगे उतना ही आपके पास current य current and resistance are inversely proportional so this is ohms law हमारे पास current का unit ampere होता है voltage का unit या potential का unit volt होता है और resistance का unit cohort होता है next हमारे पास जो topic है वो important है this is law of resistance law of resistance के अदर basically यह तीन laws का combination है आपके पास एक सामने आपको image नज़र आ रही है यह समझें आप substance यह material है जिसे हम conductor कह सकते हैं अब इस ही resistance इस चीज के ओपर depend कर रही है this is basically the law of resistance so the first law of resistance जो law of उसका पहला पार्ट हो कहता है कि resistance is R is the electrical resistance of substance R is the electrical resistance है क्या कहता है वो the resistance of a substance is directly proportional to the length of the substance जितनी आप conductor की length बढ़ाएंगे उतनी उसकी resistance automatically बढ़ेगी जितनी आप substance की length बढ़ाएंगे उतनी उसकी resistance बढ़ेगी क्योंकि उसकी length बढ़ेगी है तो जिसमेंसे flow होने वाला current है उसको जादा resistance का सामना पढ़ेगा the first law says in the law of resistance resistance is directly proportional to the length this is the length of the substance जितनी इंक्रीज होगी उतनी ही इसकी resistance बढ़ेगा second thing the resistance of a substance is directly universally proportional to the cross-sectional area of the substance this is the cross-sectional area of the substance अब यह material है अफकोर्स यह connector होगा हर connector की अपनी resistance होती है तो इसकी जो इस connector की resistance है वो universally proportional to cross-sectional area है जितना area के पास बढ़ा होगा उतनी ही resistance कम होगी इसकी मिसाल आप एक water pipe से ले सकते हैं कि अगर आप water pipe की water pipe को टंग कर देंगे आप low diameter का water pipe लेंगे तो उसमेंसे पानी को flow होने में ज्यादा मुश्किल होगी अगर आप बड़ा pipe ले लेंगे इसका cross-sectional area ज्यादा होगा उसमेंसे पानी easily flow करेगा जितना आपके पास cross-sectional area बढ़ा होगा उतनी ही इसकी resistance काम होगी और जितना cross-sectional area काम होगा उतनी ही resistance ज्यादा होगी where is the cross-sectional area of the substance तो दूसरी बात में क्या पता चली अगर हम दूसरी प्रपोर्शन तो दूसरी बात यह है अगर हम लोग दोनों पिछले लासों कम्बाइन करें क्या बनता है हमारे पास R is equal to L over A अगर हम दूसरी प्रपोर्शन तो R is directly proportional to the L over A अब इस प्रपोर्शनलिटी को अगर हम equality के अंदर convert करना चाहें तो हमें को इनकी constant required होगा तो हमने कहा जी this is the constant this P जिसको हम रोह कहते हैं this is the constant R is equal to Rho L over A this is the law of resistance this is the actual formula of the law of resistance अच्छा अब यह Rho क्या है where Rho is the proportionality constant known as resistivity or specific resistance of the material of the conductor or a substance यह Rho resistivity यह specific resistance कहलाती है उस material का अब यह specific resistance होती है resistance और specific resistance के अंदर क्या फरक है resistance is the resistance of the overall material but resistivity is the resistance of a unit length having unit cross sectional area of a material this is called resistivity but अब इसको पैसे कह सकते हैं one meter cube resistance of a one meter cube of a material is called resistivity but the resistance of the whole material is called the resistance of the substance but if you take the one cube one meter cube of a material it is called resistivity so okay आपने इन दोनों के अंदर difference रखना है कि resistance is the resistance of the overall material but the resistivity is the resistance of the specific unit length or cross sectional area of a material इन दोनों में फरक है अच्छा अगर आप किसी element की resistivity ज्यादा होगी तो of course उसकी अवरा resistance भी ज्यादा होगी अगर उसके one meter cube की resistance ज्यादा है तो उसकी एक meter पूरे लेंस की जो है ना अगर दस मेंटर का वह material है तो of course दस मेंटर की में ज्यादा ही होगी तो जितनी resistivity ज्यादा होगी उसकी इतनी ही resistance भी ज्यादा होगी तो इस दोनों directly proportional है if the resistivity of the material is high the resistance offered by the substance made by this material is high and vice versa अगर resistivity काम होगी तो resistance अवराल भी काम होगी अगर resistivity high होगी, तो overall bhi resistance high होगी so R is directly proportional to the P which means resistance is directly proportional to resistivity ही ऐसे हि अच्छ नेक्स दिश्यस्ट में वो इसका यूर्ट है मैं पता है रिश्टास का क्यूंट होता है अग्वाट के इन व्हुट विल दर यूनिट ऑ रिश्टिविटी ती विस्टी टी हम कैसे निकालेंगे यह मेरे पास वोल फामुला बनता है R is equal to rho L over A this is called the law of resistance this is the pure formula of the law of resistance अगर आपको कहा जाए कि what is law of resistance आपको होगे the first point says resistance is directly proportional to the length resistance is inversely proportional to the area and resistance is directly proportional to the resistivity this is called the law of resistance यह तीन मेरे पॉइंट हैं और इसके बाद इसका फामुला अच्छ अगर आप A को उठाकर इदर ले आए R की तरफ तो A R is equal to rho L आप rho को इस तरफ ले आए और L को L इदर multiply हो रहाए कर तो जाकर डिवाइड हो जाएगा A R over L यह हम यूनिट निकाने के लिए कर रहे हैं कि resistivity का यूनिट क्या होगा तो area का unit होता है मीटर स्कूर रिजिस्ट्ट्र कहीं उड़ता है होम लेंथ कहीं उड़ता है मीटर एक मीटर मीटर स्कूर से कट सेगा तो resistivity is meter होम इट मीज मीटर होम यह बता रहा है हमें कि this is the specific length of or specific area of a material ठीक है? तो आप कह सकते हैं इस resistivity को इस unit को देखते हुए कि resistance of a meter cube या resistance of a meter length of a material is called specific resistance or resistivity ठीक है? तो एक दाफ है इसको revise कर देता हूँ कि law of resistance हमें कहता है कि resistance is directly proportional to the length of the material and resistance is inversely proportional to the cross sectional area of the material and resistance is directly proportional to the resistivity of the material this is called the law of resistance कि इतना length बढ़ेगी material कि उतनी resistance बढ़ेगी कि उतना उसका cross sectional area बढ़ेगा उतनी उसकी resistance कम होगी जितनी उसकी specific या उसकी resistivity बढ़ेगी उतनी ही उसकी resistance बढ़ेगी और इसका unit जो है वो meter हो है resistivity का unit meter हो है और resistance का unit simply हो है अच्छा next हमारे पर दो चीज़ें हैं इनको भी समझना जरूरती है जरूरी है यसे हमने resistance और resistivity को समझा है वैसी conductance और conductivity को समझना भी जरूरी है Conductance क्या होती है Conductance is the measure of how easily electricity flow along a certain path through an electrical element किसी भी conductor के अंदर electricity को flow करना कितना आसान होता है इसको उसकी resistance इसको उसकी conductance कहते है इसके बरक्स resistance क्या था the opposition in the flow of the current is called resistance but conductance is the easiness in the flow of the current is called conductance ठीक है दोनों के दोनों एक बुसे के opposite है तो resistance को R से रुनेट करते हैं जबकि Connectance को G से रुनेट करते हैं resistance का यूट है जबकि Connectance का यूट मोहो को उल्टक करेंगे तो मोहो हो जाएगा symbol कूलेट करेंगे तो इसका symbol बन जाएगा मोहो को Siemens भी कहते हैं इसके बाद है conductivity अब conductivity क्या है Connectance of a unit length having unit cross sectional area of a material is called conductivity वही बात है जो हमारे पास resistivity में थी resistivity में मैं आपको क्या बदाया था resistance of a unit length having unit cross sectional area of a material is called resistivity and conductance conductance of a unit length having unit cross sectional area of a material is called connectivity यसी specific length specific area of a material की conductance क्या है उसकी connectivity कहलाती है इसको sigma से जाहर के जाता है resistivity को रोह से जाहर के जाता है इसका symbol यह है और यसी resistivity meter ohm है this is connectivity is siemens per meter this is called conductivity इसके main difference क्या है यह अपनी आधर है यहाँ पर देखे law of resistance क्या कहता था r is equal to rho L over a जबकि conductance क्या कहता है इसको opposite कर दे a over rho L जब रो जो है resistivity के लिए इस्तमाल होता है जब हम conductivity की बात करेंगे तो rho की जगा sigma आ जाएगा ठीक है तो sigma conductivity को शो करता है and is directly proportional to the conductance और rho resistivity को शो करता है and is directly proportional to the resistance तो हमारे पास जो conductance है उसका formula बनेगा A sigma over L ठीक है जबकि resistance का formula बनेगा law of resistance का वो rho L over A तो यह आपने आद रखना है resistivity meter ohm में define कियाती है और connectivity सीमस पर meter के पड़ी define कियाती है तो ओफुली आपको इन दोनों चीजों का concept समझ आ गया होगा कि what is the difference between resistance and resistivity and what is the difference between conductance and conductivity तो conductance और conductivity को mixing करना आपने आपस में conductance overall material of the conductance connector होती है जबकि conductivity specific length और specific area of a material होती है ठीक है और resistance directly proportional to the resistivity होती है ऐसे ही connectors directly proportional to the connectivity होती है तो दोनों आपस में दूसरे के रहसी प्रोकल्स है दोनों चीज़े आप एक दूसरे की मुखालिफ चीज़े है resistance और connector से दूसरे की मुखालिफ चीज़े है और resistivity and connectivity एक दूसरे की मुखालिफ चीज़े है तो ओफिली आपको इन दोनों के द्रम्यान difference हमज़ा आगया होगा important topic था इसको अपने write on भी कर लेना है और इसको इनके notes बनाकर इसके फामूलास को जहें में रखने है आजके यतना ही Allah आफेस